बात इस वक्ते एक बड़ी अब्रेकी कर लेंगे मॉस्कों में लंच और क्रेमिनल में उसका डिनर का इरादा रखने वाले वैगना गुर्ट के तेवर शाम होते होते धीले पड़ने लगे योगनी प्रिवोजन जिन्होंने की रूसी रक्षा मंत्री को फांसी पर लटकाने की कसम खाई थी वो उससे अब मुकर गए है तो आखर इन 12 घंटों में ऐसा क्या हुआ कि जॉम्बी आर्मी की का इरादा हर मिनट बदलता गया और वो अपने पुराने अड़े की तरफ कूच करने लगी इस रपोर्ट में जानिये उन 12 घंटों में हुई बड़ी डील के बारे में मॉस्को स्राइन तस्वीरों को घौर से देखी पहली तस्वीर उस वक्त की है जब येविगिनी प्रिगोजन रस्तोफ पर कवजे के बाद अपने जवानों का होसला बांद देते दिख रहे हैं येविगिनी अपने नड़ाकों से हाथ मिलाते हैं उन्हें चियर्स करते हैं उनके जोश पर दम भरते हैं दूसरी तस्वीर देर रात की है जब येविगिनी की बटालियन रस्तोफ छोड़ कर अपने हत्यारों के साथ अपने अड़ों पर वापस लौट रही थी लेकिन सवाल ये है कि आखिर इन चंद घंटों में ऐसा क्या हुआ कि क्रेमलिन पर कबजे का इरादा रखने वाले येविगिनी प्रिगोजन अपने वचन से मुकर गए अपनी कसम को भूल गए और अपने सिपाहियों के साथ अपने पुराने अड़े पर लोड़ गए के लिए तैयार हो गए इसा क्या हुआ कि रस्तोफ पर कबजा करने के बाद रूस की बड़ी मारतों पर अपनी धाग जमाने वाली ये जॉंबी आर्मी इतनी आसानी से अपना काफिला लेकर रवाना हो गई रक्षा मंतरी सरगेई शोईगू को फासी देने वाली धंकी को भूल गई और रूस के साथ जंग में कंदे से कंदा मिला कर चलने के लिए तैयार हो गई दमित्री पुतिन के खास कहे जाते हैं जो दावा कर रहे हैं कि वेगनर के साथ उनकी सुला हो चुकी है और वेगनर ग्रूप अपने योद्धों के साथ अपने इलाकों के तरफ कूछ कर रहा है जो अब दावा ये कर रहे हैं कि वेगनर की बातों को महयुद में अनसुना नहीं किया जाएगा वेगनर ग्रुप की सोच को भी तरजी मिलेगी उनके साथ रूसी सेना अच्छा बड़ताव करेगी इतना ही नहीं ये वेगनी के खिलाव खुली मौत की फाइल को भी बंद कर दिया जाएगा हर फैसले को वापस लिया जाएगा पुतिन के इस फैसले के बाद जाहिर तोर पर जलेंस्की की धड़काने तेज हो गई होंगी क्योंकि रूस में ग्रहयूत की आख से जलेंस्की को जहां अपनी जीत की किरने नज़राई थी वो वेगनर ग्रुप के लोटने के साथ ही ढल गई इतना ही नहीं पश्चिमी मीडिया में यहां तक दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने व्यक्तिकत रूप से बेलरूस की यातरा के दोरान ये वेगनी की सुरक्षा का वदा किया है और उसके साथ बराबरी का विहवार करने की बात कही है रूस के शेहरों में जिस जोश के साथ वेगनर के लड़ा के घुजे थे वो उनके होसले की एक छोटी सी तस्वीर थी पश्चिमी मीडिया के मताबक वेगनर गुरूप के गुस्पैट के दोरान 15 रूसी सैनिकों की मौत हुई जिसमें ज्यादतर हेलिकॉप्टर पाइलोटों की मौत का दावा किया जा रहा है मौसकों की तरफ कूच का एरादा रखना और रूस के शेहर पर कबजे का मकसद जो भी हो लेकिन वेगनर गुरूप ने ये साफ कर दिया है कि अगर महायुद के मैदान में उनकी नहीं चली तो वो क्रेमलिन के कले में भी गुसने का दम रखते हैं वेगनर चीफ योगणी प्रोगिजन और उनके सभी लड़ाकों ने रोस्तूफ में रूस के सैनि मुख्याले को खाली कर दिया है जिसके बाद उनके बेलारूस लोटने का दावा किया जा रहा है और इससे पहले खबर ये थी कि उन्होंने कुछ प्रमुक मुख्यालेयों को खेर लिया है उस पर खब्जा कर लिया है और उसके बाद समझोती की बाद चीच चली है लेकिन अब पता ये चल रहा है कि वो अब यूटन ले चुके हैं और ऐसे में कल मुख्याले पर जब खब्जा करने की खबर आई थी उसके बारे घंटे बाद उन्होंने ये मुख्याले भी खाली किया और अपने इरादे भी वदल दिये अब आपको बताते हैं कि पुतिन के खलाफ किसने बगावत दी है पुतिन की वैगनर आर्मी क्या है वैगनर गूप की स्थाफना दिमित्री युश्किन ने की थी और हिटलर के संगीत का रिचर्ड वैगनर के नाम पर ही इस गूप का नाम रखा गया है आपको बताते हैं कि अभी यवगनी फ्रिगोजन वैगनर गूप के प्रमुखेयानी मुख्या है और गूप पर हर महीने आठ अरव 28 करोड से जादा का खर्श होता है वैगनर गूप में 90 प्रतिशत लड़ा के पुर्व कैदी बताए जाते हैं साथी वैगनर गूप में हत्यारे बलातकारी ड्रग्स माफिया भी शामिल है इसके लावा यूकरेन में 50,000 से जादा लड़ा के शामिल हुए हैं और इसके लावा सीरिया युद्ध में भी इन्होंने एक सक्री भूमी का निभाई और बड़ी तादाद में वैगनर गूप के लड़ा के वहां महुजूद रहे और इको और बड़ी अपडेट सामने आ रही है रफ्तोफ से जिस वक्त वैगनर सैनिक बाहर निकल रहे थे तो वहां के लोगों ने उनके प्रती समर्थम दिखाने के लिए सडकों पर उतरे और वैगनर के नारे लगाए तो यह बड़ी अपडेट आपको बता दें वैगनर आर्मी का लगातार समर्थन वहां के स्थान ये लोग करते हुए दिखाई दिये और वैगनर गूप के विद्रो के बाद रस्तोफ रेल्वे स्टेशन पर लोगों की एक लंबी कतार भी नजर आई थी और दावा है कि वैगनर के ये कबजे के बाद से लोगों में काफी डर का भी माहौल था तो बड़ी खबर आपको बता दें कि वैगनर गूप के विद्रोव से लोगों में डर है देश्ट देखी जा रही है रस्तोफ चोड़कर दूसरे शेरों में लोगों ने पलायन करना शुरू कर दिया है जिसकी वज़स से रस्तोफ स्टेशन पर लोगों की भीड दिखाई दी है पुतन के ख़लाफ बगावत करने वाले वैगनर गूप का रुख थोड़ा नरम पड़ता नजार आ रहा है लेकिन पुतन के ख़लाफ वैगनर की बगावत सवाल खड़े कर रही है जो रसोहिया पुतन के सामने खड़े होने की हिम्मत नहीं जूटा पाता था उस वैगरार शिप ने पुतिन के खिलाफ बगावत करने की हिम्मत कैसे कर ली है कुछ डिफेंस एक्सपर्ट्स का दावा तो ये भी है कि वैगनर की बगावत के पीछे दरसल सेलिंस्की और नेटू की लीडर्शिप भी शामील है आखिर कैसे ये पूरी योजना बनाई गई होगी हमारी इस खास रेपोर्ट में देखिए खायानक हमगा वैगनर की बगावत पुतिन का रूस हैरान है कि आखिर पुतिन के टुकणों पर पलने वाला रस्कुईया वैगनर चीफ ये विगने पिरॉकजन अचाना केतना फूखार कैसे होगया जो अब सीधे मॉस्कों पर ही हमला करने के लिए निकल चुका है ज़रा देखिए वैगनर चीफ कैसे रूस को धंकी दे रहा है वैंसलेंसलेंसलेंसलेंसलेंस्त कुछ डिफेंस एक्सपर्ट्स के मुताबिक वैगनर चीव का इस तरह से विद्रोग करना हैरान करने बाला है क्योंकि इस सुथ योग्रेन की सभी काउंटर अटैक रूस ने लगबद नाकाम कर दी है चार जून से योग्रेन रूस पर पांच इलाकों से हमले कर रहा है लेकिन तीन हफ़ते बाद भी योग्रेन की सेना रूसी सेना की पहली रक्षा बंती तब को भेद नहीं पाई है ऐसे में सवाल उठता है कि जंग के मैदान में पुतिन की जीत के बीच अचानक रूसी सेना पर वैगनर ग्रुप ने हमला क्यों किया है क्योंकि वैगनर ने रूसी हेलिकॉटरों को दबा किया रोस्तो में रक्षा मंत्राले के हेटक्वार्टर पर वैगनर ने कबजा किया क्या ये नैटो और जेलन्सकी का कोई बहुत बड़ा वार प्लैन है योक्रेन के काउंटर अटाक फेल हो रहे हैं और वैगनर कहीं न कहीं योक्रेन को बचा रहा है कमजोर योक्रेनी सेना रूस में घुस कर हमला नहीं कर पा रही है इसलिए वैगनर अब रूस में घुस कर हमला कर रहा है वैगनर इस वक्त नैटो और योक्रेन के इशारे पर बड़ी बगावत कर रहा है और आखिर में 62 साल का वैगनर चीथ येवेगने पिरोक्जेन पुतिन को सत्ता से हटा कर अमेरिका, योखेन और नैटो की मदद करना चाहता है। येवेगने पिरोक्जेन ये भी चाहता है कि उसे रूस में सत्ता में सबसे ताकतवर रुद्बा में। वैगनर की इसी चाल और साजिश को रूस के राश्रपती पुतिन भाप चुके हैं और इसी लिए वो साफ कह रहे हैं कि रूस की पीट में छूरा खोपने वाले वैगनर को छोड़ेंगे नहीं। क्योंकि वैगनर ने ऐसे वक्त में वकावत की है जब रूस एक साथ की उक्रेन समेथ एक्यासी देशों से जंग के मैदान में अकेले मुखाबला कर रहा है। और पुतिन के खलाब बगावत करने का दुस्साहस आखिर योगनी प्रिगोजन के पास ये आया कहां से और इस घटना को लेकर के विदेशी मामलों के जानकार भी अब अपनी राय रख रहे हैं। और इस रिपोर्ट में आपको बताएंगी कि आखिर क्यों डिफेंस एक्सपर्ट इस त्योरी पर यकीन भी कर रहे हैं। जानस्की का मोहरा वाओनर की बताव Обращаюсь к гражданам России, к личному составу вооружённых сил, правоохранительных органов и специальных служб. К бойцам и командирам, которые сейчас сражаются на своих боевых позициях, отбивают атаки противника. Делают это героически, зная, сегодня ещё раз ночью говорил с командующими всех направлений. अबराचाईज इक तेम कवो अब्मानम इले उग्रोजमे व्तिनूले व प्रिस्टुपनूँ अवंट्यूरू तल्पनूले नपुट त्याशकवा प्रिस्टुपलेन्य वरुजोननवे मिटिजा पोतिन के तेवरों से साफ है कि अगले 24 गंटे के अंदर व्यागनर ग्रुप पर बेहत दीखी कार्यवाई होगी पोतिन ने दो टूक समझा दिया है कि रूस क्या करने वाला है जरा देखिये पोतिन ने क्या कसम खाई है पोतिन ने धमकी दी है कि वैगनर ग्रुप ने देश को धोखा दिया उसे सक्त सजा मिलेगी वैगनर ग्रुप ने रूस के लोगों के पीच में छूरा घुपा वैगनर ने रूस की सेना को चुनौती दी हम उसे तबाख कर डालेंगे रूसी सेना हीरो की तरह है पेश को तूटने नहीं देंगे रूस अपने भविश्य के लिए लड़ रहा है वे द्रोहियों ने रूसियों को बांटने की कोशिश की पश्चिली मश्रींद्री हमारे विरोध में खड़ी है और हम घर चुनाती और खाटरों को साफ कर देंगे ज़न्स की कमखर, वेखन की पगावों जालंस की का मोः वेछनर की पाला की रहाव ुिने की वीपा हाव School आप जे हुचितिंग झाड़ झाओव स calculating Det Annuencia आप हुँआध, οत ख्रूछ ब स्क्रीं कि внесालि हैं इन्हार उयू कि अվालन इ स्वें अवाफ एav वे ऊ हैं जहत प्राछा कि अपी कि else य को स्सीत करता हैं पने यू हो एद य को कु को ओारी को लवां तो है अिता हैं, oppõ turist हैं तो को holding रहत हैं ये बी सच है कि योक्रेइन के सोलिदार और बखमूत पर कबज़ा करने में वेगनर ग्रूप ने शांदार जंग की है जिसकी तारीफ पुतिन भी कर चुके हैं लेकिन गौर करने वाली बात ये है कि 25 माई को बखमूत से वेगनर के लड़ा के निकल गए और उनकी जगर रूसी सेनिकों ने मोचा समाल लिया 62 साल के वेगनर चीफ इससे पहले यही दावा कर रहे थे कि बखमूत में रूसी सेना ज्यादा दिन तक नहीं ठिक पाएगी कंदे से चलाने वाली एंटी एरक्राफ्ट मिसाइले वेगनर ग्रुप के पास पहुँच चुकी है नाटो, अमेरिका और कुछ पश्चमी देश रूस के अंदर दूसरा अफगानिस्तान बनाना चाहते है जहां मुजाई दीनों से रूस को हरवाया गया था क्योंकि योक्रेन और नैटो को समझ में आ चुका है कि सीधी जंग में योक्रेन रूस को कभी नहीं हरा पाएगा इसलिए अब वेगनर को मोहरा बनाया गया है और इसलिए बार-बार वेगनर चीफ, रूस के रक्षा मंत्री और रूसी सेना के कमांडर इन चीफ को पद से हटाने पर अड़ा हुआ है ताकि रूस जंग के मोर्चे पर कमजोर हो जाए औरो दोते है बहां शब्स को में इसलिए को लोग तार फेम और लोगष uh-pha मैं अगताज को शोते उसलिए First Coland काटरे उनिश्टोजले ओकलो सोटनी तीशिच रूस्किछ सालदाट, गेरासिमफ इशाइगू.